खबर पंजाब के जीरा से हैं यहां के वार्ड नमबर 10 में गलिया पकी ना होने की वज़े से थोड़ी सी बारिश में ही की चड़ जमा हो जाता है गलिकी ओर तो ने जीरा निगम के खिलाप परदशन कर आरोप लगाया कि वर्षो से यही हाल है लेकिन प्रशासन या कोई नीता किसी किसम की सुनवाई नहीं कर रहे वही निगम के ई-ओ धर्मपाल ने भी मीडिया को दिये गए अपने बयान में पहले कहा कि सरकार की तरफ से डेड़ करोड की ग्रांट मंजूर हो चुकी है और फिर बाद में कहा कि गली के लिए 18,88,000 की ग्रांट मंजूर होने उपर भेज दी गई है हलाकि ई-ओ साहब ने यह भी खाकी गली का काम करीब दो महीने में पूरा हो जाएगा लेकिन खुद के बयानों से पलटते हुए ई-ओ साहब को आप सुन सकते हैं यह जीरा की डिवाल्मेंट के मुद्दे को चुपाना चाहते थे पर सच्चाई मूं से निकल गई पर दी गरांट मिली है खुद MLA साहब और प्रदान जी ने इस रोड नूँ इस कम दे विजपुआ है क्योंकि उन्हादी कंसेंट देना ले काम पे आए इस काम दी लागत तर 18.88 लखर वे आए इते सीसी पर इंदो तक के काम हो जिड़ा सिरे चड़ ज़ेगा देखो आप एक बार फिर से सुनिए कि E.O. सहब ने क्या कहा और बाद में क्या कहा सब्सक्राइब करोड़ पर दी गरांट मिली है खुद MLA सहाव और परदान जी ने इस रोड़नों इस कम दे विजपुआ है क्योंकि उन्हादी कंसेंट देना ले काम पे आए इस कम दी लागत तर 18.88 लखर वे आए इते सीसी पर इंदो तक के काम हो जिड़ा सिरे चड़ देखो जी है प्रोसेस सुंदा है और जिड़ा काम में है डी सी साथ ले लेवल थे वो के उपर जाएगा सरकार पास जाएगा सरकार को इस कम बाद से गरांट आएगी सरकार पास जाएगा सरकार को इस कम बाद से गरांट आएगी उस गरांट नो आसी टेंटर लामा के टें दो मिले लाव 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 रगा है